ग्रहन लग जाता है उम्मीदों पर जब होसला हिम्मत ही ना दे। जब हम और आप जैसे लोग सरहदों में बढ़ जाते हैं। इसले कई दिनों से उसी पर विश्लेशन भी कर रहे हैं। आएए जानते हैं इस सूरी ग्रहन के बारे में कुछ खास बात हैं। हर ग्रहन कुछ विशे संकेत देता है, इंडिकेशन देता है। जो तिस सास्तर का नुसार सूरी ग्रहन की घटना नई सुरिवात का संकेत देती है। जो लोगों को सफलता और समरद्दी की दिसा में आगे बढ़ा सकती है। हाला की ये चीज़ें आपके लिए अस्तरी की रूप में सामने आ सकती हैं और सांसरी गटनाओं से जूड़ी हो सकती है। हम लोग ज़्यादा सिमित दस्तिकोन बनाया रखते हैं और उन विकल्पों पर ही ध्यान के इंदित करते हैं जो आसानी से मिल जाए। हाला की सूरी गटनाओं की समय कुछ चीज़ें अस्तरी रूप से अवरुद हो जाती है और ऐसे विकल्पों के लिए दर्वाजे खुलते हैं जिनके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं था। हाला की गटनाओं को असुब माना जाता है लेकिन गटना आसिरवाद भी बन सकती है कैसे। इसलिए ग्रहन लिखते समय ग्रहन के स्थानों पर और प्रकार को भी सूचित करना पंचांगों की एक निश्चित प्रकरिया होती है। और इसलिए आप देखोगे जो भी पंचांग होते हैं उसमें खंडग्रास, ग्रहन, कंकणागती ग्रहन ये सब कुछ लिखा होता है समय का अनुसार, देशकाल, इस्तितिक अनुसार, भाउगलिक पर इस्तितिक अनुसार, जोतिस गणना की अनुसार, ये सूरी ग्रहन, मार् होगा और इस सूरी ग्रहन की समपती 4 दिसंबर 2021 की दोपर को 3 बज करके 7 मिंट पर हो जाएगी, पंचांग को अनुसार, ये सूरी ग्रहन लगबग 4 गंटे का होगा, संयोग वस, 4 दिसंबर को पढ़ने वाला खंग्रा सूरी ग्रहन, जोतिस की दस्ति से खास होने वाला है ये ग्रहन बड़ी जोतिसी हलचल का साकसी भी बनेगा, ये सूरी ग्रहन व्रस्टिक रासी में होने जा रहा है, व्रस्टिक रासी चनमा की नीच रासी होती है, वहाँ जाकर की चनमा नीच रासी हो जाता है, इस ग्रहन के समय सूरी के साथ में चनमा, बुद्ध और केतु भी मौझूद रहेंगी यानि व्रस्चिक राशी में चार ग्रहों की मौझूदगी में यह सूर्छ ग्रहन गटित होगा और और भी विशेष्था है किस दो ग्रह अस्त होंगे और दो ग्रह वक्रि होंगे इस दिन सूर्य के साथ में जब केतु भी है और साथ में चनमा भी है तो ये स्तिती होने से सूरी और चनमा दोनों ग्रहन घंटित हो गए इस समय काल में जो भी बच्चे पैदा होंगे दोनों ग्रहन योग का उनको फल भुगतना पड़ेगा अपनी जिवन में और ये दो विशेष से संबन्द क्या है इस ग्रहन में सनी सूरी की रासी से सडास्टे कर रहे है करक रासी पर सनी की सीधी दस्ती है मंगल की रष्टिक रासी में ग्रहन गटित होने वाला है और मंगल भी सनी से द्वादस है भारतवस की कुणली में पंचम भाव में ये ग्रहन गटित हो रहा ह सूरी के कमजोरोने से मांदसमान में कमी आ सकती ए कोई रोग हो सकता है वहीं आखों से समन्दित को परक्रशनिया आ सकती है इसके साथ ही साथ क्योंकि सूरी पिता का काराग है इसलिए पिता से समन्द प्रभावित हो सकते हैं या पिता जी की सेहत खराब हो सकती है इसका मतलब यह नहीं कि हर किसी वेक्ति को जो व्रसिक रासी है उन सब की पिता जी की तबध खराब होगी सावधानी रख सकते हैं तो सावधानी ही सबसे बड़ा उपाय होता है सूरी ग्रहन के समयकाल के दोरान भगवान विश्णु की आरादना करनी चाहिए इस दोरान क्रोध करने से बचना चाहिए और किसी का अपमान नहीं करना है यह सूरी ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा इसलिए सूतक को लेकर के कोई भी प्रभाव नहीं है और ना ही इस ग्रहन का कोई धार्मी महत्व बोल रहे हैं लेकिन व्रस्तिक रासी में सूरी के पेडित होने से और सूरी कितु की यूती उनसे तो ग्रहन योग कहा ही जाएगा और इसका प्रभाव सभी रास्यों पर पड़ेगा यह सूरी ग्रहन अंटार्टिका ऑस्टेलिया अमेरिका साथ में साथ अमेरिका में भी यह ग्रहन देखा जा सकेगा तो जिस साइड में जिस देश में यह ग उनको तो ग्रहन का प्रभाव हो गई होगा इस सूरी ग्रहन के दौरान भारक में सूतक काल मानने नहीं है लेकिन जो लोग ब्रह्मान के हर ग्रहन को मत्व देते हैं हर ग्रहन के सूतक काल को मानते हैं वे सूतक के नियमों का पालन का सकते हैं और सूरीग्रेण के 12 गंटे से पहले सूतक आरंब हो जाता है और चंद ग्रेण में 9 गंटे पहले सूतक लग जाता है were अगरास सूरी ग्रहन होने के बावजूद भी सूरी ग्रहन का प्रभाव सबी रासियों में दिखाए देगा। सूरी ग्रहन के दोरान वरस्टिक रासी और जेश्ता नक्षट के लोगों को विसेश सावधानी बरतने ही चाहिए क्योंकि इस बार का सूरी ग्रहन के दोरान यात्रा करने से बचना चाहिए इस समय ग्रहन का आपकी रासी पर क्या प्रभा पढ़ने वाला है यह भी अब मैं को बता रहं। आरम कर रहा हूं मेश रासी से। मेश रासी के लोगों के लिए सूरी ग्रहन एट ताउस में मारक भाव में लगने जा रहा है। जल्द बाजी में कोई काम नहीं करना है जिवन साती का ध्यान रखना है और तनाव और कले के स्थिति से दूर रहने का प्रियास करना है जरूरत मंदों की मदद करें जितना संबव हो और आपको मंगल के तांतिर्ग मंत्र ओम क्राम क्रीम क्रॉम सह भूमाय नमा इस मंत्र का जाप करना चाहिए या जितना भी समय काल आपको मिले घ्रण काल में बजरंग मान का पार्ट करना जाहिए आईए अब बात करें व्रसभरासि की ये सूरी घ्रण व्रसभरासि के शेवन थौ puppet पढ़ने वाला है दांपत सुग्वाव में पढ़ने वाला है मन में ञेगेटि जो भी मंत्रा आपको अच्छा लगे या आपको इजी लगे वो आप कर सकते हैं आईए अब बात करें मितुन रासी के लिए सूरी करन रोग बाव में शिक्स ताउस में पढ़ने वाला है और आपको सनी का ढहिया भी चल रहा है ज्यान और सिक्सा के मामले में असंतुस्ति प्राप्त हो सकती है स्टुडेंट्स को अधिक मैनत करने के जलूरत हैं रुपे पैसे की बचचत करें फ्यूचर को ध्यान में रख करके इन्वेस्मेंट करने की योजना बना सकते हैं औ-बुम बुदाय नमा इस मंतर का जाप करना आपके लिए सुब रहेगा आएए अब बात करें करक रासे की यह सुरीकर carries के लिए फिफ्त आउस में शिक्सा और संतान बाव में पढ़ेगा इस समय भागेश बरस्पती रासी से अस्टम बाव में मारक बाव में गति सीले सहत का ध्यान रखना पड़ेगा लोगों का सम्मान करें और कोई भी डिजल लेने से पहले सभी बिंद्वों की सभी साइड की जांच अवस्य कर ले इस समय में विसे सावधानी बरते हैं उपाय करें और आपको महमनतुज्य मंतर य से बच्चना पड़ेगा वो आपको हानी पहुचा सकते हैं डेमेज कर सकते हैं लॉस दे सकते हैं अपनी प्लानिंग को ले करके स्ट्रटेजी को ले करके बहुत ज़्यादा सतर करें अपनी माताजी के स्वास्ति के देख बाल करें मन में नेगेटिव विचार नहीं आने यह प्रियास करें और इस समय काल में यदि आप ड्राइव करते रहते हैं तो बहुत सावधानी बरते हैं और उपाय के तौर पर आपको ओम आदित्याई विद्महे दिवा कराए धीमही तन्नो सूरियह प्रचोदयात इस सूरिय गायतिर मंतर का जाप करना चाहिए आईए गलत भी हो सकता है ये भी ध्यान रखना है सावधान रेना है जिवन साती की सहत को लेकर के ध्यान रखना है उनकी क्यार करनी है और आपको ब्राम ब्रेम ब्राम सहब उधाय नमा इस मंतर का जाप करना चाहिए आईए अब बात करें तुला रासी की ये सूरिय ग्रेन आपक के तोर पर ओम द्राम द्रेम द्राम सह शुक्राय नमा इस मंत्र का जाप करना सुब रहेगा आए अब बात करें व्रस्टिक रासी की यह सूरी ग्रहन व्रस्टिक रासी के लोगों को सबसे ज्यादा प्रभावित करेंगा क्योंकि यह ग्रहन व्रस्टिक रासी में गटित हो अपनी ऊर्जा का सही और सकारात्मक दिशा में प्रियोग करें के तु आपकी रासी में गोचर कर रहें ब्रेस्पती भी आपकी रासी से फोर्ता उसमें केंद्र में इसने सेहत और केरियर को लेकरके सावदान हो जाएं आपको अपनी रासी का मंतर ओम अंग अंगार काय नमा इस मंतर का जाप करना चाहिए इससे आपकी रक्षा होगी आईए अब बात करें धनूरासी की यह सूरी गरन धनूरासी से नास बाव में अता 12 आउस में पढ़ने वाला है आपको सनी की सारसाथ एक अंतिम चलन चल रहा है गलत कामों से दूरी बना करके रखनी है अचानक लाब भी मिल सकता है तो अचानक से हानी के स्तिती भी बन सकती है इसने रुपए पैसे को लेकर के बहुत ज़्यादा सावधान रहना है संबंदों को लेकर के बहतर स्तिती बनाए रखनी है और आपको ओम नोमो भगोते वासु देवाए इस मंत्र का जाप करना सुब रहेगा आईए अब बात करें मकर रासी की तो आप मकर रासी के लोगों के लिए सूरिग्रन लाब भाव में 11 ताउस में गटिद होगा आपको सनी की साधी का सेकिंड फेस भी चल रहा है मन को सांथ रखने की कोसिस करें अब भचर बासाक का उपयोग नहीं करें और वानी दोस की स्तिति नहीं बनने दें ध्यारी बनाए रखें अपने कॉंपुटेटर से सावधान रहें और आपको ओम प्राम प्रीम प्राम सह सने नम इस मंत्र का जाप करना सुब रहेगा अब बात करें कुंप रासी की तो आप कुंप रासी के लिए सूरी ग्राण दसम बाव में तैन ताउस में प्रोपेशन बाव में लगने जा रहा है आपको साड़े साथी का फरस्ट चलन चल रहा है किसी का अहित करने से बचना है प्रेम और विनम्रता को बनाए रखना है अचानक लाब होने की स्तिती बनी हुई है धरम करम के कारियों में भी आपको इंटरस्ट लेना चाहिए और आपको ओम सम सनेश्चर रहनमा इस मंतर का जाप करना सुब रहेगा अब बात करते हैं मीन रासी की यह सूरी ग्रैन मीन रासी से भागे बाव में गटित होने वाला है ब्रसपती भी गोचरवस रोग बाव में गटित ही ले सहत के मामले में साबदान रहना पड़ेगा और कर्ज लेने या कर्ज देने की स्तिती से बच्चना पड़ेगा परिवार के सदेस्यों से संबंदों को मजबूत और मदूर बनाने का प्रियास करना है आपको ओम नमो भगवते वासु देवाए इस मंतर का जाप करना सुब रहेगा अब जिन देशों में भी ग्रहन लग रहा है वहां के लोग प्रभावित होंगे जिस रासी के लोग हैं वो प्रभावित होंगे तो ग्रहन के प्रतिकुल प्रभाव से रहात पाने का क्या उपाय करना चाहिए तो अपनी रासी के स्वामी ग्रह के मंत्रों का आपको जाप करना चाहिए जो कि मैंने अभी बतलाएं हर रासी के लिए आप अपनी रासी के मंत्रों का जाप करें जिससे आपकी रासी को बल मिले या फिर रक्षा प्राप्टो जिनके जन्म नक्षत्र जन्म रासी जन्म लग नक्षत का स्वामी है बुद्ध, Olaf looked at suna, तिलstes Luck. घी, चावल नीले वस्तर, इन सब का दान कर संकते हैं जो भी आ उची समय जो भी समर्थ हो सारी सारे चीज़ा मोत यह कोई एक चीज़ भी दान कर चकते हैं दान की कोई सीमा नहीं है अगर कोई व्यक्ति एक ट्रक बर के दान दे दे तो भी वो दान ही कहलाता है मुठी पर दान दे दे तो भी दान ही यह सूरी ग्रन रस्टिक राशे में गटित हो रहा है अत मुंगा, ग्याहू, गुड, तामभा का पातिर, लालवस्तr, मसूर की दा रक्त, चंदन, केसर या भूमी ये सब वस्तों में से जो भी समर्तियों उन वस्तों का दान करना चाहिए। नहीं किये जाते हैं और इस अवदी में गर्वति महिलाओं को भी घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। लेकिन समाप्त होने पर अवस्तों करनी चाहिए इससे सुद्धिकरण हो जाता है और क्योंकि इस समय में प्रक्ति बहुत समयदल सील होती है इसलिए हर बात का ध्यान रखना जरूरी हो जाता है। जहां तक सूत्त की बात है या सूरी गर्ण और चंदी गर्ण दोनों के समय लगता है बस घटना के समय भौगोलिक्ता को देखते करके वे या पिर इस्थान को देख करके इसका समय ताय किया जाता है। इस बार भारत में ये गर्ण नहीं की देखा जाएगा इसलिए या इसका सूतक नहीं लग रहा है। हम भी इस व्यवस्ता का हिस्सा हैं इसलिए जो व्यवस्ता इस प्रत्वी पर है उस व्यवस्ता का पालन करना ही चाहिए। क्योंकि ये आपको भी पता नहीं कब आपको किस चीद की जरूरत पढ़ जाए तो आपको भी किसी का आगे हाथ फैलाना पड़ सकता है। तो ऐसे इस्तिति में यदि आपने कुछ दिया वाए तो आपको वापस मिलेगा ये धार्मिक माननेता हैं समाजिक माननेता हैं और ये हमेशा काम करती है मैं कामना करता हूँ कि आप स्वस्त रहें प्रसंद रहें सुरक्सित रहें अपना और अपने परिवार का बहुत- शुब कामने इश्वर आपकी रक्षा करे बहुत बहुत धन्यवाद